छत्तीसगढ़ सहित धमतरी जिले में शिक्षण सत्र की शुरुआत बुधवार से हो गई। बता दें कि पहले दिन जिले के सभी स्कूलों में शाला प्रवेश उत्सव मनाया गया, तो वहीं दूसरी ओर धमतरी जिले के भाठागांव प्राथमिक शाला में ताला जड़कर पालकों ने प्रदर्शन किया और स्कूल की जर्जर हालत को लेकर विरोध जताया। वहीं प्रदर्शन की सूचना मिलने पर जिला शिक्षा अधिकारी मौके पर पहुंचे और पालकों को आश्वासन देकर प्रदर्शन को समाप्त करवाया। ग्रामीणों ने कहा कि स्कूल करीब 4 साल से जर्जर है और इस स्कूल में करीब 100 बच्चे पढ़ाई करते हैं और नए स्कूल भवन की मांग को लेकर कई बार शासन प्रशासन को ज्ञापन भी सौंप चुके हैं। इसके बाद भी स्कूल भवन को लेकर कोई पहल नहीं कर रहा है। पालकों ने बताया कि छत का प्लास्टर गिरने से आए दिन हादसे होते रहते हैं, साथ ही स्कूल में कभी भी बड़ा हादसा होने से भी इनकार नहीं किया जा सकता। बहरहाल शिक्षा विभाग के द्वारा लिखित आश्वासन के बाद ग्रामीणों ने अपना प्रदर्शन समाप्त किया। वहीं जिला शिक्षा अधिकारी का कहना है कि जल्द ही स्कूल का मरम्मत कार्य भी करवाया जाएगा।
इस संदर्भ में मैंने जानकारी लिया था अभी सप्ताह भर पहले आकर, तो मुझे जानकारी नहीं थी, रूटीन में था मेरा विजिट का, तो मैंने देखा कि वाकई छत का मरम्मत किया जाना अनिवार्यता मुझे लग रहा है, क्योंकि बच्चों को बैठने की स्थिति में नहीं है। तो यहाँ के संकुल समन्वयक, हेडमास्टर और बीआरसी से मैंने बात किया, बोले कि सर पिछले 2 साल से चल रहा है। तो उस पर फिर मैंने कलेक्टर मैडम के संज्ञान में लाया और कलेक्टर मैडम ने कह दिया कि ठीक है, मैं बहुत जल्दी उसका मरम्मत करवा दूंगी और तत्काल राशि स्वीकृत कर दूंगी। तो संभावना है कि इस 10 दिन में मैडम के बताए आश्वासन और बताए दिशा निर्देशानुसार 10 दिन में यहाँ मरम्मत वाले काम शुरू हो जाएगा। हाँ, नहीं, मैंने हेड मास्टर को बता दिया है कि उसको तालाबंदी करके रखना है, किसी प्रकार का बच्चे वहाँ नहीं जाना चाहिए। तो यहाँ एक कमरा है और बिल्कुल नज़दीक में, स्कूल के नज़दीक से लगा हुआ विभिन्न समाज के भवन है, वहाँ बच्चों को हम सुरक्षित ढंग से बैठा रहे हैं। ये काम शुरुआत तो 10 दिन में हम शुरू करवा देंगे, लेकिन बनने में करीबन 2-3 माह तो लग ही जाएगा।
2021 से इस जर्जर भवन का मांग चल रहा है शासन प्रशासन से, लेकिन यह मांग पूरा नहीं हो रहा था। बीच में और फरवरी में हम लोग ताला लगाए थे, आप लोगों के माध्यम से भी पूरा न्यूज़ में गया था, पेपर में गया था, जिससे हम लोग फिर बोले थे अगर आगामी शाला जो प्रारंभ होगा नया सत्र, उसमें अगर इसमें कुछ स्वीकृति नहीं होता है तो फिर ताला जड़ेंगे, जिसमें पालक और सब ग्रामवासी पंचायत के द्वारा ताला लगाया गया था, जिसमें आज जिला शिक्षा अधिकारी आया, हम आश्वासन पे नहीं माने तो हमको लिखित में दिया गया जो अपने पास रखे हैं, 10 दिवस के अंदर काम चालू करने का लिखित में दिया गया। अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर हम लोग ताला जड़ेंगे, जिससे यहाँ पे शासन प्रशासन इसके जिम्मेदारी होंगे।